नमस्कार दोस्तों मैं आप सबका वहीं चीर परिचेत दोस्त आज पुना हुपस्तित हूँ दोस्तों आप सभी के लिए एक नई और शधी लेकर के एक नया नुश्खा लेकर के दोस्तों जो आपके लिए कारगर और फायदे मन्द साबित होगा क्या आप हमेशा हेल्दी और फीट रहना चाहते हैं यदि हाँ तो आपको खाना चाहिए त्रिफला जी हाँ त्रिफला यानि की तीन और शधियों का मिस्रण या कि यूँ कहें तीन फलों का मिस्रण हरड बरड और आवला से मिलकर बनी दवा त्रिफला एक आयूरवेदिक दवा है जो शरीर की कई बिमारियों को दूर करने में अहम भूमिका निभाती है त्रिफला इतनी असरदार है कि इसकी तूर्णा मा के दूर्थ तक से की जाती है दोस्तों ये मोतिया बिंद वात दोष जक्म और जलन में मददकार साबित होती है दिमाग और दिल के लिए तो यह चमतकारिक तवा टोनिक का कारिक करती है दोस्तों आए अब हम जानते हैं इसे कैसे बनाएं इसे बनाने की विधी त्रिफला का मिश्रण बनाने के लिए हरड बरड और आउला को सुखा कर बराबर मात्रा में पीश लें अब इस मिश्रण को कपड़े से चान कर एक बरतन या डिबबी में भर लें दोस्तों इसके फाइदे आईए अब हम आपको बताते हैं दोस्तों कि इसके फाइदे क्या क्या है बालों के लिए त्रिफला काफी फाइदे मंद है इसके प्योग के लिए रात में त्रिफला को पानी में भीगों कर सुबह उस पानी से धोएं बाल काले घने चमकीले वो लंबे होंग साथ ही बालों का समय से पहले सफेद होना रुप जाएगा। चेहरे की जुर्यों को दूर करने के लिए त्रिफला का उपयोग किया जाता है। त्रिफला को सहट के साथ लेने से रक्त वाहनिया लचीली होती है। जिससे रक्त प्रबाह आसानी से होता है अधिक उम्र में व्यक्ति के लिए त्रिफला बड़े ही काम की चीज है यह दिल को मजबूत बनाए रखता है साथ ही बुढ़ापे में प्रोष्टिस ग्लेंड बढ़ जाने या मुत्र बंद हो जाने जैसी समस्याओं से भी निजात दिलाता है गहाव को जल्दी भरने के लिए त्रिफले का कारहा इस्तिमाल किया जा सकता है इस तरह यह एलोपैथिक एंटिसेप्टिक को रिप्लेस कर देता है यादि आपको डाइबीटीज की शिकायत है तो आज से ही त्रिफला का सेवन शुरू कर दें आपको आवश्य लाव होगा द करें कब जिसे निजात मिलेगी आपको इसके साथ शात त्रिफला सेक्सवरधक भी होता है दोस्तों जी यह इसमें सेक्सवरधक कु 묻 भी पाए जाते हैं क्योंकि आपकी बौडी में शक्ति ब्लड का संचार सही होगा सक्ति बनेगी तो शक्ति के साथ-साथ आपकी यौन योन शक्ति भी बढ़ना लाजमी है दोस्तों तो आपके लिए योन शक्ति के रूप में भी ये बरदान का काम करेगी इस प्रकार से आज की हमारी और शधी रही दोस्तों त्रिफला अगली बार हम आप सभी से मिलेंगे एक और नए और शधी लेकर के एक और नया टॉपिक करके तब तक के लिए धन्यवाद